हाई फ्रेंड्स वालकम डू टैली डीजियल क्लास दोस्तों फिर से एक और बार अपनी येटूब चैनल टैली डीजियल क्लास में स्वागत करता हूं आज के इस लेक्चर में हम डिसक्ष करने वाले हैं कि टीडियस क्या होता है टीडियस किन-किन चीचों पर काटा जाता है और टीडियस के सेक्संस क्या है उसके बारे में हम आज डिसक्ष करने वाले हैं तो दोस्तों सुरुआत करते हैं जल्दी से सुरुआत करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी फिर से एक और बार रिक्वेश्ट है कि अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब न टीडियस के गी तो आज वीदियो में आप डिसकस करता हूं जीचिस्टी के रिलेड़ होते हैं जिएस्टी में जो में होते हैं और एंच के से रिलेटेट में वीडियो बनाता रहता हूं तो उसकी जानका नहीं मैं आपको आप चैनल त्रोग देता रहा हुआ तो चलिए सुरुआत करते हैं सबसे पहले हम जान लेते हैं कि टीडियस होता क्या है सबसे पहले तो हम टीडियस का फूल फॉर्म होता है टैक्स गवर्मेंट ने बताय हुई थ्रेशॉल्ड लिमिट से अगर ज्यादा का पेमेंट हम करते हैं तो उस पर टीडियेस काटा जाता है और गवर्मेंट की वेब साइट पर उसके सेक्शंस टीडियेस का रेट सब कुछ दिया होता है आज के इस अध्याय में हम नौन के बारे में डीसक्स करने वाले हैं एक होता है एप्लॉई त एंप्लॉई की बात करने वाले हैं तो उन फेसिडियेस में और कमिशन इंकम रेंटल इंकम में section 194I, contract का section 194C, professional fees का section 194J और commission income, इसके बाद किन किन चीजों पर कितना कितना TDS काटा जाता है और उसकी threshold remote कितनी बताई गई है, proper तो आप अगर website income tax department की website है वहाँ पर आप जाओगे, तो आपको पूरी detail वहाँ से मिल जाएगे फर्स्ट हम बात करें, तो land and building, land और building अगर हमने बाड़े से खरीद रखी है तो उसका जब हम payment करेंगे, तब one lakh हैसी हजार से जादा, एक लाक हैसी हजार से जादा का हम payment करते है yearly हम एक लाक हैसी हजार से जादा का payment करते है, तो उस पर 10% TDS हमें काटना है फिर उसके बाद उसका payment करना है इसके बाद plant and machinery, plant and machinery एक लाक हैसी हजार की threshold limit बताई गई है अगर उससे जादा का अगर हम payment करते हैं, तो उस पर 2% TDS काट कर, फिर हमें payment करना होता है contract के अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, तो यहाँ, मन्थली अगर 30,000 से जादा का payment करते हैं, मन्थली, ध्यान रिखें, मन्थली 30,000 का जादा सा, 30,000 से जादा का अगर आप payment करते हैं, तो उस पर 1% TDS काट कर, फिर आपको contract का payment करना है इसके बाद yearly अगर देखें, तो 1,000,000 से जादा का payment करते हैं, तो आपको 1% TDS काट कर, फिर पैमेंट करना है bank interest की अगर हम बात करें, तो yearly 10,000 से जादा का अगर आपका bank interest है, तो bank आपको 10% TDS काट कर ही actual amount balance अंदर बताएगी इसके बाद अदा है lottery, अगर कहीं आपकी lottery लग जाती है, तो 10,000 से जादा की lottery है, तो आपको 30% TDS काट कर, फिर income होगी इसके बाद insurance and commission, insurance कहीं तरह के होता है, life insurance, फिर motor car का insurance होता है, कहीं तरह के insurance होता है, उसमें अगर उसका commission 15,000 से अगर जादा कहें, तो उस पर 5% TDS कटा है, अधर commission है, तो उस पर 10% का TDS काटा जाता है, आज की इस lecture हमें हमने जाना, TDS क्या होता है, TDS किस type के होता है, TDS section क्या है, और TDS के किन threshold limit और कितने percentage है, उसके बारे में हमने आज यहां पर discuss किया, आने वाले समय में, मैं और भी बहतरीन वीडियो बनाने वाला हूँ, GST return के related वीडियो बनाने वाला हूँ मैं, तो जूड़ रही है, हमारे इस channel के साथ, मिलते हैं अगले इसी interesting वीडियो के साथ, झाले इस और चले आने वीडियो के ऑब बनाने वीडियो बनाने वीडियो contest, आने वीडियो बनाने वीडियो थी साथ.